रिश्ते हैं तो तनाव भी होगा और प्यार है तो टकराव भी होगा। एक छोटी सी शायरी लिखी है, कहो तो आपको सुनाऊं। karwa chauth के पर्व पे बड़ी काम आएगी। प्यार बताया नहीं जाता, जताया जाता है। प्यार बताया नहीं जाता, जताया जाता है। प्यार सुनाया नहीं जाता, दिखाया जाता है। रिश्ता कोई भी हो, प्यार तो प्यार है। रिश्ता कोई भी हो, प्यार तो प्यार है, बस उसे आखिरी सांस तक निभाया जाता है। जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा। मेरे प्यारे बच्चों, karwa chauth पर्व की आपको हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ। पूजा का जो मुहूर्त है वो पाँच बज के छत्तीस मिनट से छह बज के चौवन मिनट तक रहेगा। जो चंद्रमा के उदय होने का समय बताया जा रहा है वो सवा आठ बजे है, लेकिन आपको पता ही है karwa chauth वाले दिन सब कुछ आ जाएगा लेकिन चांद नहीं आएगा। अगर आपके रिश्तों में मनमुटाव चल रहा है, टकराव चल रहा है, प्रेम की कमी हो गई है, तो आज ये राशिफल आपके लिए है। इस बार का जो karwa chauth है, क्या आप दोनों के रिश्तों में और मिठास लाएगा? क्या आपकी दूरी कम होगी? क्या प्रेम बढ़ेगा? इसी विषय में ये राशिफल है। चंद्र कुंडली पर आधारित है और मुझे पूरा विश्वास है कि जो भी भगवान मुझे संकेत दे रहे हैं, आभास दे रहे हैं, वो मैसेज आप में से किसी के लिए बहुत ज़रूरी है। कोई ना कोई मैसेज आपके लिए ज़रूर होगा, इसलिए अंत तक वीडियो में बने रहें। अगर पर्सनली परेशानी कोई आ रही है, कोई भी मैरिड लाइफ को लेकर के, रिलेशनशिप को लेकर कोई भी प्रॉब्लम है, तो चिंता मत करिए, आपकी guru maa आपके लिए अवेलेबल है। आप किसी भी थर्सडे को, हर थर्सडे हम लोग दरबार लगाते हैं, सिद्ध दरबार है, फ्री सेवा करते हैं, निशुल्क है, हंड्रेड परसेंट निशुल्क। उसमें जन्म कुंडली देखते हैं और उपाय भी निशुल्क करते हैं। उसमें आइए और चिंता मत करो, जो भी आता है सबसे मिलती हूँ और सबके लिए उपाय करती हूँ, जन्म कुंडली देखती हूँ। आप आइए और वहाँ मुझसे परामर्श ले सकते हैं। दिल्ली में ये दरबार लगाया जाता है। एड्रेस के लिए आप हमारे Whatsapp नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। केवल एक नारियल लेकर के, जिसे आप सवा मीटर लाल कपड़े में बांध करके लाएंगे, वो मेरे पास ले आओ। अब तक मेरे पास जो भी शक्ति है, जो भी सिद्धि मैंने अर्जित की है अपनी दस वर्षों की साधना से, वो मैं सब कुछ आप पे लुटाने को तैयार हूँ। मेष राशि वालों, karwa chauth के इस पर्व पर अगर आप न्यूली वेड हैं, यानी कि अभी-अभी आपकी शादी हुई है या एक साल ही शादी को हुआ है, तो इस समय में आपको प्रेम प्रीत जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। या जो लोग रिलेशनशिप में हैं और शादी अभी प्लान कर रहे हैं या फिर लिव इन रिलेशनशिप में हैं, उनके लिए भी बहुत ही खास और सुखद जाएगा। उस दिन बहुत सारा प्रेम प्रीत आपको मिलने वाला है। आपका पार्टनर, खासकर जो फीमेल पार्टनर्स हैं, वो अपने हस्बैंड के लिए बहुत ज़्यादा स्नेह लुटाएंगी, बहुत ज़्यादा आपको प्यार करेंगी, ऐसा दिखाई दे रहा है।
कुछ जिनका रिश्ता जो है जहाँ पर मनमुटाव चल रहा था या बहुत आपके रिश्ते को 10 साल से ऊपर हो चुके हैं, वहाँ थोड़ी समस्या आ सकती है। आपकी कही हुई किसी बात से या कुछ बाहर के थर्ड पार्टी मुझे दिख रहा है इन्फ्लुएंस, यानी कि तीसरा कोई व्यक्ति ऐसा या कुछ व्यक्ति ऐसे, वो आपके रिश्ते को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, कुछ कह करके, कोई कटाक्ष करके। उसके वजह से जो है कुछ लोग जिनका रिश्ता अभी काफ़ी समय हो गया है, हर्ट होते दिखाई दे रहे हैं। कुछ लोग अपने हस्बैंड से दूर होते हुए दिखाई दे रहे हैं कि आप आ, उनसे मुलाकात इस समय में नहीं कर पाएंगे, दूरी है आप लोगों के बीच में, लेकिन फिर भी आप यहाँ से अपना जो भी प्रेम है, जो भी भगवान से प्रार्थना आपने करना है वो करेंगे और वो आपके पार्टनर तक ज़रूर पहुँचेगा, ऐसा दिखाई दे रहा है। आ, कुछ लोगों को चक्कर वगैरह आ सकते हैं karwa chauth के समय में, लेकिन आप बहुत ही स्ट्रांगली उस चीज़ को हैंडल कर लेंगे तो हेल्थ पे किसी तरह का इफेक्ट नहीं होगा। कुछ लोग अकेलापन महसूस कर सकते हैं, सब कुछ होने के बाद भी आप लोगों के रिश्ते में आपको ऐसा लग सकता है कि मैं अकेली हूँ या मैं अकेला हूँ, तो ऐसी फीलिंग भी कुछ लोगों को आ सकती है। कुछ लोगों की जो लेडीज़ हैं उनकी सासू माँ वो थोड़ा सा आपको परेशान कर सकते हैं, कठोर शब्द इस दिन में कह सकते हैं, तो कुछ लोगों को रोना पड़ सकता है। तो उनके हस्बैंड से यही निवेदन है कि वो अपनी वाइफ का बहुत सपोर्ट करें ऐसे में, और कोई भी ऐसा इंसिडेंट हो तो उनका पक्ष ज़रूर लें। बाकी ओवरऑल एनर्जी की बात करें तो अच्छी है, आप प्रेम प्रीत आपके रिश्ते के बीच में ज़रूर बढ़ेगा। थोड़ा 19-20 कुछ लोगों के लिए हो सकता है, लेकिन इवेंचुअली जब दिन आपका गुजरेगा तो आप उससे खुश ही होंगे। वृषभ राशि वालों, जो खासकर स्त्रियां हैं इस दिन वो बहुत सुंदर लगती हुई दिखाई दे रही हैं, लेकिन आप नज़र का टीका ज़रूर लगाएं क्योंकि बहुत से लोग आपसे जलने वाले हैं। वो रिश्तेदार भी हो सकते हैं, आपके अड़ोसी पड़ोसी हो सकते हैं, खास करके पड़ोस के कुछ लोग हैं वो आपसे बहुत जलेंगे, तो इस समय में आपने थोड़ा ध्यान देना। और खासकर उन लोगों के लिए दिखाई दे रहा है जिनके घर में स्त्री संतान ज्यादा है, उन लेडीज को नजर लगती दिखाई दे रही, तो अपने और अपने बच्चों का आपने ध्यान रखना है, आसपास से नजर लग सकती है। कुछ लोग अपने ऊपर ज्यादा खर्चा करते हुए नहीं दिखाई दे रहे इस karwa chauth में, आप कंजूस होते दिखाई दे रहे हैं, आप अपने पार्टनर के जो इच्छा है उसको पूर्ण नहीं कर पाएंगे, तो थोड़ी कंजूसी आप में आएगी, तो उससे आपको बचने की ज़रूरत है। आप चिंता मत करिए, आगे चल के पैसे की आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। और आपके पार्टनर से ज़्यादा जो आप जो भी मेहनत कर रहे हैं अपनी लाइफ में, अगर आपका पार्टनर उससे खुश है, उनके चेहरे की जो एक मुस्कान है वो आपके पैसों से कहीं ज़्यादा कीमती है। तो मुझे लगता है आपको खुल के इस समय में खर्च करना चाहिए। कुछ लोग, खासकर कुछ लेडीज जिनके बाल लंबे हैं, अपने आप को थोड़ा अकेला महसूस कर सकती हैं, ऐसा दिखाई दे रहा है। और चांद का दर्शन भी आपको देर से होगा, कोई ना कोई ऐसा रीजन हो जाएगा वृषभ राशि वालों की लेडीज के लिए, जहां थोड़ा सा कोई ना कोई दिक्कत में आप फंस जाएंगे या कोई काम में आप फंस जाएंगे या आपको पता नहीं चलेगा या दिखेगा नहीं, तो चांद थोड़ी देर से आपको दिखाई देने वाला है।
मिथुन राशि वालों, आपको karwa chauth के दिन खासकर जो स्त्री हैं उनको कुछ गिफ्ट मिलता दिखाई दे रहा है, या फिर अगर आप मिथुन राशि वाले हैं तो आप अपने स्पाउस के लिए, अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए गिफ्ट लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो दोनों ही तरफ से मिल भी सकता है, आप दे भी सकते हैं। कुछ गिफ्ट की संभावना है और बड़ा प्रेशियस सा गिफ्ट होने वाला है, कुछ, कुछ बिल्कुल डिफरेंट जो डेली बेसिस में देखने को नहीं मिलता, या कुछ ना कुछ तो डिफरेंट आप प्लान कर रहे हैं, सरप्राइज कर रहे हैं, या अचानक से आपको दिखाई दे जाएगा, आपके सामने हो जाएगा, ऐसा दिखाई दे रहा है। जिन लोगों की भी लड़ाई हुई है अ, अभी हाल फिलहाल में, उनकी लड़ाई के बाद बहुत प्रेम प्रीत आपका बढ़ने वाला है इस karwa chauth. और अगर मान लीजिए आपका सब बढ़िया चल रहा है या शांति चल रही है, तो हो सकता है कि बहुत ही स्ट्रांग आपकी आपस में लड़ाई झगड़ा हो जाए और उसके बाद दोनों रियलाइज करो, दोनों एक दूसरे को सॉरी बोलो और फिर आपके बीच का प्रेम प्रीत बढ़ जाए। तो प्रेम को लेकर के बहुत अच्छा समय है। पैशन भी काफी दिखाई दे रहा है। बहुत से लोग अपने स्पाउस के प्रति बहुत आकर्षित इस समय में महसूस करेंगे, तो बहुत अच्छा वो भी समय है। कुछ लोग कंफ्यूज दिखाई दे रहे हैं। कंफ्यूजन की वजह तो मुझे समझ में नहीं आ रही कि आप कंफ्यूज किस लिए हैं, लेकिन कुछ कंफ्यूजन आपको दिखाई दे रहा है और कुछ स्पेसिफिक किसी महिला के लिए ये मैसेज हो सकता है कि आप कंफ्यूज इस समय में काफ़ी रह सकती हैं कि क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या सही है, क्या गलत है। तो हम तो यही कहेंगे जो भी करें बिल्कुल सही करें और धर्म के हिसाब से ही करें, ताकि किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आपको ना आए। कर्क राशि वालों, अगर आपका किसी भी प्रकार का सेपरेशन चल रहा था, यानी हस्बैंड वाइफ दूर रह रहे थे, आप एक दूसरे से काफ़ी डिस्टेंट रिलेशनशिप है या काफ़ी दूर रह रहे हैं, या फिर ऐसा है कि सेपरेशन आपके बीच में आ गया है या डिवोर्स जैसी बातें आने लगी हैं, तो वो कर्क राशि वाले उन सभी के जीवन में इस बार जो है वो सुख आता दिखाई दे रहा है। आपके जो हस्बैंड है या वाइफ है वो आपके प्रति वापस आएंगे। अगर बच्चों को लेकर के चले गए, खासकर कुछ ऐसा दिख रहा है कि कुछ लेडीज ऐसी हैं जो अपने मायके चली गई हैं रूट करके अपने बच्चों को लेके, उनके भी वापस आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। और प्रेम प्रीत आपका इस समय में बढ़ेगा। जो डिस्टेंस रिलेशनशिप था वो आपका आपस की दूरी को मिटाते हुए पास एक दूसरे के आप आएंगे, ऐसा भी दिखाई दे रहा है। खासकर बच्चे बहुत ही मेजर रोल प्ले करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिनके भी बच्चे हैं तो कर्क राशि वालों के बच्चे उनको करीब लेकर के आएंगे, चाहे उनकी जिद की वजह से, चाहे उनकी ज़रूरत की वजह से। कुछ तो ऐसा रीज़न बनेगा जहां आप अपने बच्चों से मिल पाएंगे या बच्चों की वजह से आप दोनों के बीच में खुशी आएगी, आप दोनों की नज़दीकी बढ़ेगी। कुछ लोग ट्रैवल करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं, ट्रैवल करके वापस आप अपने हस्बैंड या वाइफ से मिलने के लिए जाएंगे, वो भी दिखाई दे रहा है। जिन लोगों की फैमिली में तनाव चल रहा है आपस के रिश्तों को लेकर के, कि वहाँ पे भी आपको शांति आएगी।
खासकर अगर पैसे को लेकर के कोई दिक्कत चल रही थी जिसकी वजह से आपके रिलेशनशिप पे इफेक्ट हो गया है, तो उससे भी आपको राहत मिलेगी। इस समय में धन की प्राप्ति हो सकती है या गिफ्ट की प्राप्ति हो सकती है, जिसकी वजह से जो ऑलरेडी फैमिली इश्यूज चल रहे हैं, मुझे कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा है कुछ लोगों का खुद की प्रॉब्लम नहीं है, फैमिली की वजह से आपके बीच में डिफरेंसेस आ गए थे, तो वो इस karwa chauth जरूर मिटेंगे। सिंह राशि वालों, आप इस बार बहुत मेहनत करते हुए दिखाई दे रहे हैं अपने स्पाउस को खुश करने के लिए। कुछ लोग बहुत अच्छा खाना बनाने वाले हैं, खीर बनाते हुए भी कुछ लोग दिखाई दे रहे हैं, दूध से बने पदार्थ दिखाई दे रहे हैं, मीठा बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं और कुछ ज़्यादा ही एफर्ट डालते दिखाई दे रहे हैं। शायद आपके रिलेशनशिप पिछले समय से कुछ अच्छे नहीं चल रहे थे, लेकिन उसी खराबी की वजह से आप एक्स्ट्रा एफर्ट डालेंगे और उस एफर्ट की वजह से आपका जो पार्टनर है उसको अप्रिशिएट करेंगे और वो बहुत खुश रहेंगे। कुछ लोगों का ऐसे दिखाई दे रहा है जैसे बड़ा आप दोनों के रिश्ते में बड़ा ही ईगो आ गया है, कहीं ना कहीं दोनों के बीच में एक ऐसी मतलब लड़ाई भी नहीं है और ईगो भी है, तो आप समझ नहीं पा रहे कि उसको कैसे ठीक करें। तो ये बहुत अच्छा समय है उसको ठीक करने का। कुछ लोग अपने लिए गिफ्ट भी खरीदते हुए दिखाई दे रहे हैं अपने स्पाउस के लिए और कुछ अपने लिए भी लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। वो भी एक अच्छी एनर्जी है। आप खुद को प्रेम करें तो ही लोग आपसे प्रेम करेंगे। जो लोगों का डिस्टेंट रिलेशनशिप है या दो लोगों के बीच में दूरी आ गई है, तो वो दूरी तो मुझे मिटती इतनी जल्दी दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन हाँ, आपका जो एफर्ट है, जो आप कोशिश करेंगे, वो रियलाइज सामने वाले को ज़रूर होगा। अगर आपका आपके इन लॉज के साथ समय अच्छा नहीं चल रहा है या उनके साथ मनमुटाव चल रहा है, तो इन लॉज के साथ भी आपका समय अच्छा होगा, आपका रिलेशनशिप सुधरेगा, ऐसा दिखाई दे रहा है। कुछ लोग जो है काफ़ी ट्रैवल करते हुए इस समय दिखाई दे रहे हैं, बड़ी तेज़ी से ट्रैवल करेंगे, इधर से एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन, फिर तीसरी लोकेशन, ऐसा कुछ एटलीस्ट दो जगह ट्रैवल करते इस समय में आप दिखाई दे रहे हैं। आ, कुछ लोग अपने एंसेस्टर्स को जो भी आपके गुजर गए हैं आपके घर में, उनको प्रार्थना करते हुए दिखाई दे रहे हैं, या अपने कुल देवता या कुल देवी की यहाँ प्रार्थना करने जाएंगे, ऐसा भी दिखाई दे रहा है। बच्चे जो है इस समय में आपके बड़े खुश रहेंगे, बहुत ही प्रसन्नता से घूमेंगे, ऐसा दिखाई दे रहा है। कुछ लोग अपने पार्टनर को गिफ्ट में जो है या तो कोई हनीमून पैकेज वगैरह गिफ्ट कर सकते हैं या फिर कोई पेट गिफ्ट कर सकते हैं। कन्या राशि वालों, karwa chauth के समय में मुझे कुछ चीजें अच्छी नहीं दिखाई दे रही, खासकर आपके मन को लेकर के। आपका मन अच्छा नहीं है, किसी न किसी बात से पास्ट में आप बहुत ज्यादा हर्ट हुए हैं, जिसकी वजह से आप अच्छा फील नहीं कर रहे हैं। तो मुझे तो ऐसा लग रहा है बहुत से लोग ऐसे जिनका मनाने का ही मन नहीं कर रहा है कि ऐसे तीज त्योहार हम मनाएं, लेकिन फिर भी आप दूसरों की खुशी के लिए ऐसा करेंगे, वरना आप बिल्कुल ही डिस्ट्रैक्टेड लग रहे हैं, आपका बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है किसी भी चीज़ का, किसी भी प्रकार के त्योहार को मनाने का। बहुत से लोग जो है परेशान दिख रहे हैं, उदास दिख रहे हैं, लड़ाई झगड़े घर में ज़्यादा हो रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा मतलब इन लॉज की तरफ से प्रॉब्लम, मतलब बहुत ज़्यादा खींचातानी महसूस हो रही है आपके लाइफ में और वो सारी चीज़ें आपके मन को बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर रही हैं। तो एक ये चीज़ दिखाई दे रही है, बट मेरा कहना है कि आप हर चीज़ के लिए पॉजिटिव रहिए, ट्राई करते रहिए, चाहे सामने वाले ने आपको हर्ट किया है, लेकिन फिर भी अगर आप प्रयास करेंगे तो आप अपने रिश्तों में सुधार कर सकते हैं। ये दिन एक ऐसा है, कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि कुछ लोगों के जीवन में सुधार ज़रूर लेके आएगा। आपके जो भी स्पाउस है, मन ही मन वो बता तो नहीं रहे, लेकिन मन ही मन उनके अंदर भी है कि वो आपसे वापस से एक हो जाएं, आपसे अच्छा तालमेल बनाएं, अच्छा प्रेम आपसे करें, लेकिन वो कह नहीं पा रहे हैं। लेकिन हाँ, उनकी प्रार्थनाओं में लगातार यही चीज़ दिखाई दे रही है। कुछ लोग बहुत ज़्यादा ऐसा दिख रहा है आपके जो पार्टनर है वो बिल्कुल भी आप पे ध्यान नहीं दे रहे, लेकिन वो भी आने वाले समय में आप पे ध्यान देंगे। तो मुझे लगता है कि उदासी से निकल के थोड़ा पॉजिटिव आपको होना पड़ेगा। तुला राशि वालों, इस बार जो karwa chauth आप मनाएंगे उसमें बहुत सुंदर लगते हुए दिखाई दे रहे हैं। बिल्कुल आ, कुछ लोग तो ऐसे प्रिंस चार्मिंग जैसे लग सकते हैं, कुछ स्त्रियां तो बिल्कुल ऐसे परी जैसे लग सकती हैं। ऐसा आपका आउटफिट होने वाला है, या आपको ऐसा कॉम्प्लीमेंट तो दूसरों से ज़रूर मिलेगा। तो बहुत ही सुंदर वो चीज़ दिखाई दे रही है। आपके रिश्ते में एक स्टेबिलिटी आती दिखाई दे रही है। जो आप परेशान थे अपने रिश्तों को लेकर के, काफ़ी समय से आ, ऑन ऑफ आपकी रिलेशनशिप चल रही थी, आपका जो प्रेम संबंध है या आपका जो मैरिज का संबंध है वो थोड़ा आगे पीछे हो रहा था, कभी अच्छा लग रहा था कभी नहीं लग रहा था, चीज़ें थोड़ी स्टेबल नहीं थी और सामने वाला भी जो है आपका वो स्टेबल नहीं था। तो अभी जो है आपका जो पार्टनर है वो स्टेबल होता दिखाई दे रहा है, शांत होता दिखाई दे रहा है और आप भी उन चीज़ों को लेकर के शांत होते दिखाई दे रहे हैं। आप जो बहुत ज़्यादा ओवर रिएक्टिव हो रहे थे सब चीज़ों को लेकर के, तो उससे आप बाहर निकलेंगे, काफ़ी शांत इस समय में आप हो जाएंगे, ऐसा दिखाई दे रहा है। बहुत अच्छा समय दिखाई दे रहा है। ये जो karwa chauth है आपका बहुत अच्छा जाएगा, बड़ा ही प्रेम प्रीत भरा जाएगा, ऐसा भी दिखाई दे रहा है। आ, कुछ लोग तेजी से उनकी तरफ कोई सरप्राइज आ रहा है जो आपको पता भी नहीं है, तो कोई सरप्राइज आपको इस समय मिलेगा, ज़रूर मिलेगा। आ, कुछ लोगों की जो बुजुर्ग उनके घर में जहाँ है वहाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम कुछ लोगों को दिखाई दे रही है और आ, जो इन लॉज के साथ अगर कोई दिक्कत है और ख़ासकर किसी स्त्री से आपको ज़्यादा दिक्कत है या आपकी मदर इन लॉ वगैरह कोई है आ, तो वहाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, उनकी वजह से आपका मूड खराब हो सकता है, लेकिन फिर आप उसको संभाल लेंगे, नॉर्मल हो जाएंगे, ऐसा दिखाई दे रहा है। कुछ लोगों को नज़र ज़रूर लगेगी, तो पहले से ही ध्यान रखें, नज़र उतारने की व्यवस्था करें या काला धागा वगैरह आप पहन के ज़रूर रखें। इस समय में खर्चे ज़्यादा होंगे, थोड़ा ध्यान रखना, खर्चों की ज़्यादा दिक्कत दिखाई दे रही है। बच्चे उत्पात मचाते हुए दिखाई दे रहे हैं, उनकी वजह से आप इस दिन में बड़ा इरिटेट होंगे क्योंकि आपके बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा शैतानी उस दिन करेंगे। वृश्चिक राशि वालों, जिनकी भी जॉइंट फैमिली है तो वहां एक सुखद और अच्छा माहौल दिख रहा है। कुछ लोगों को अपने बुजुर्गों से कुछ अच्छा आशीर्वाद, कोई गिफ्ट या कुछ पैसों की जो लाभ है वो होता दिखाई दे रहा है कि आपको थोड़ी खर्ची वगैरह ज़्यादा मिलने वाली है इस बार, ऐसा मुझे दिख रहा है। आपका के हस्बैंड या फिर वाइफ अगर दूर रहते हैं तो वो आपसे मिलने के लिए इस समय में ज़रूर आएंगे।
तो वहाँ एक अच्छा समय है। कुछ लोगों को मेंटल प्रेशर बहुत ज़्यादा इस समय फील हो सकता है। आपको ऐसा लग सकता है कि मुझे ताने बहुत मारे जा रहे हैं। इस समय में कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा ही ताने मारे जाएंगे, उनको परेशान किया जाएगा, तो मेंटल प्रेशर आपको बहुत ज़्यादा फील होगा। और ख़ासकर ये पैसों को लेकर के है या फिर आपके स्टेटस को लेकर के है, या आप जिस तरीके से दिखते हैं या जिस तरीके से आपका पहनावा है, जो चीज़ें आप खरीदते हैं, उन चीज़ों को लेकर के बहुत ताना आपके स्टेटस को लेकर आपको मारा जाएगा। लेकिन भगवान पे विश्वास रखें, आने वाले समय में उनको भगवान सब कुछ दिखा देंगे। वो जिस प्रकार से भी आपके साथ बिहेव कर रहे हैं उनके साथ वो सब लौट के होने वाला है। और आपको ज़्यादा इफेक्ट क्षणिक भर हो सकता है, लेकिन ज़्यादा इफेक्ट इन चीज़ों से नहीं होगा। आप थोड़ा वेटिंग पीरियड में मुझे लग रहा है शायद चांद का थोड़ा ज़्यादा ही इंतज़ार करेंगे, थोड़ा दिक्कत आपको होगी, थोड़ी ऐसा ही आपको लगेगा कि जल्दी चांद निकले, जल्दी चांद निकले, थोड़ा सा आपको सब्र करने में मुश्किल होगी, ऐसा दिखाई दे रहा है। घर के माहौल में थोड़ी अनबन होती दिखाई दे रही है। कुछ लोगों की रात के समय लड़ाई हो सकती है, तो वहां थोड़ा सा आपको संभालने की जरूरत है। धनु राशि वालों, आप मुझे नाचते खेलते हुए दिखाई दे रहे हो। कुछ तो ऐसा अच्छा हुआ है या होने वाला है karwa chauth के आसपास कि आप और आपका पार्टनर दोनों ही बड़े ही खुश दिखाई दे रहे हो। दोनों की एक्साइटमेंट कंट्रोल नहीं हो रही है, दोनों ही बहुत खुश हैं। तो कुछ ना कुछ अच्छा भगवान की तरफ से, कुछ ना कुछ अच्छा आपके सौभाग्य की तरफ से होने वाला है, तो ये बड़ा ही अच्छा है। मुझे तो ऐसा लगता है कोई विश आपकी पूरी हो गई है या आपको पता है कि बस वो पूरी होने वाली है, उस चीज़ का एक्साइटमेंट, उस चीज़ की खुशी आपके चेहरे पे नजर आएगी इस karwa chauth में। और जो भी लोग कुछ भी कहते रहे, आपको इस समय में फर्क नहीं पड़ने वाला है। आप तो बहुत खुशी में झूमने वाले हो, नाचने गाने वाले हो। कुछ लोग हो सकता है कि पार्टी अरेंज करें अपने घर पे, या आने वाले समय में पार्टी जो है वो आप थ्रो कर सकते हैं, वो वो चीज़ दिखाई दे रही है। कुछ गिफ्ट्स भी आपस में लेते हुए आप दिखाई दे रहे हैं। बहुत अच्छा दिन है, बहुत ही सुखद आपके लिए जाएगा ये जो karwa chauth का समय है, और बड़ा ही प्रेम आप दोनों के बीच में बनेगा। मन मुटाव चल रहा था, अगर आपस में जिनके भी पार्टनर जो है वो उनसे उम्र में बड़े हैं तो, या फिर दोनों के बीच में एज गैप ज़्यादा है, तो वहाँ कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है आप काफ़ी समय से परेशान थे, लेकिन वो दूरी भी इस karwa chauth दूर होती दिखाई दे रही है। आप दोनों एक दूसरे से बहुत प्रेम करने वाले हैं, एक दूसरे से अच्छी बातें शेयर करने वाले हैं और एकदम दिल खोल के बात करोगे और दोनों ही दिन को एंजॉय करोगे। मकर राशि वालों, आप भी karwa chauth के समय में काफ़ी प्रसन्न दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी खुश दिखाई दे रहे हैं, कुछ चीज़ों को बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं, कुछ क्रिएटिव करते हुए आप मेरे को इस समय में दिखाई दे रहे हैं, नाच रहे हैं, गा रहे हैं, खुश हैं, अच्छा दिन दिखाई दे रहा है। कुछ मुसीबत जो है वो आपको या तो आई है, आप उसमें से लेकिन निकल चुके हैं, या फिर उस समय के, उस दिन के आसपास आपको आने वाली है जो आपको लगेगा कि ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, लेकिन उस प्रॉब्लम में से आप बहुत इजीली निकल जाओगे। वो प्रॉब्लम इतनी बड़ी है भी नहीं जितना आप सोच सोच के बना रहे हो या आपके आसपास वाले आपको डरा रहे हैं।
उस वजह से आपको लग रहा है कि प्रॉब्लम बड़ी है, प्रॉब्लम बड़ी नहीं है। कुछ लोगों का अगर विवाह होने वाला है तो उनको बहुत ज़्यादा सुखी ये karwa chauth उनका जाएगा। कुछ लोगों की शादी की बातें होती हुई दिखाई दे रही हैं, आपकी मैरिज फिक्स हो सकती है। अच्छा सुखद समय है। थोड़ा पैसों को लेकर के इस समय दिक्कत हो सकता है, आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम फाइनेंशियली आप प्रॉब्लम क्रिएट समझ सकते हैं कि ऐसा प्रॉब्लम है, लेकिन इवेंचुअली वो प्रॉब्लम रहेगा नहीं। तो आप बिल्कुल बिंदास होकर अपने त्योहार मनाएं, कोई दिक्कत ऐसी नहीं होने वाली है। कुछ लोगों का ट्रैवलिंग का प्लान है लेकिन वो प्लान कैंसिल हो जाएगा, आप कहीं नहीं जा पाएंगे इस समय में। और जो लोग आपको परेशान कर रहे हैं, खासकर कुछ पैसों को लेकर के आप परेशान होते दिखाई दे रहे हैं, वो परेशानी आपको नहीं आएगी, आप उस परेशानी को पार कर जाएंगे। कुंभ राशि वालों, आप तो मुझे karwa chauth का इंतजार करते हुए ही दिखाई दे रहे हो और उस दिन भी आप इंतजार में रहोगे, शायद चांद के इंतजार में रहोगे या फिर अपने स्पाउस, अपने पार्टनर के इंतजार में रहोगे। कुछ इंतजार का, कुछ वेटिंग पीरियड मुझे इस समय में आपके लिए दिखाई दे रहा है। कुछ चीजें आपके मन के विपरीत हो सकती हैं लेकिन फिर भी वो आपको खुशी ही देंगी। तो इसीलिए भगवान पर विश्वास करते हुए जो हो रहा है बिल्कुल उसे होने दें, सब कुछ आपके हित में ही होगा और आपको प्रसन्नता देगा। अभी आपने जो है राई का पहाड़ जिसे कहते हैं वो बना रखा है। हाँ, सुनने में बुरा लग सकता है आपको, लेकिन यही सच है। आप बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को एग्जैजुरेट कर रहे हैं। शायद आपको आपके पार्टनर ने कुछ कहा है या कुछ अनबन चल रही है या कुछ आपसी मनमुटाव हो गया, लेकिन आप उस बात को ज़्यादा खींच रहे हैं, एग्जैजुरेट कर रहे हैं। आपको थोड़ा let go करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा आगे बढ़ने की ज़रूरत है। आगे बढ़ते ही खुशी, प्रेम, प्रीत आ जाएगी। कुछ लोगों का विशेष किसी के लिए मैसेज है कि ऐसा लग रहा है जैसे आप वापस से शादी कर सकते हैं या अपने स्पाउस की आप मांग भर सकते हैं, अपने वाइफ की, या दोबारा से फेरे ले सकते हैं, कुछ तो अच्छा, या मंदिर उस दिन जा सकते हैं दोनों साथ में, मंदिर में गठबंधन हो सकता है, पंडित जी आपको साथ में कुछ ऐसा प्रसाद दे सकते हैं, या कुछ लोगों को विशेष दो केले का प्रसाद या दो केले साथ में मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं, ये बहुत शुभ संकेत होगा उस दिन अगर ऐसा आपके साथ होता है। कुछ लोग बहुत जल्दी में रहेंगे इस दिन, आ, शायद आपको कहीं पहुंचने की जल्दी हो सकती है। थोड़ा सा ड्राइविंग उस दिन कुंभ राशि वालों को केयरफुली करने की ज़रूरत है, वरना दिक्कत आएगी। ओवरऑल बात करें तो बड़ा ही सुखद समय रहेगा, खुशनुमा रहेगा, आप एक दूसरे से प्रेम करेंगे और प्रेम बढ़ेगा। कुछ लोग तो इतना खुश होंगे कि कुछ आंसू भी आपके छलक सकते हैं। मीन राशि वालों, इस karwa chauth जो स्टार्ट है वहाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम होती दिखाई दे रही है, यानी कि दिन की जो शुरुआत है उसमें थोड़ी सी गड़बड़ होती दिखाई दे रही है। कोई बहुत बड़ी गड़बड़ नहीं है, लेकिन शायद आपका रूटीन डिस्टर्ब हो जाएगा। जो काम आपने सोचे हैं कि सुबह हम ये कर लेंगे, वो काम नहीं हो पाएंगे। कुछ ना कुछ डिस्टर्बेंस आती मुझे दिखाई दे रही है स्टार्ट में, लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरेगा आपके लिए दिन बहुत अच्छा होने वाला है। आप बहुत सुंदर दिखने वाली हैं कुछ स्त्रियां तो बहुत ज़्यादा ही अच्छा आपका पहनावा होगा, बहुत ही एलिगेंट लगेंगे, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड लगेंगे और ये देख करके आपके फैमिली वाले आपको बहुत अप्रिशिएट करेंगे। कुछ लोग जो हैं इस समय में कंजूसी करते दिखाई दे रहे हैं। आपके मन में पैसे को लेकर के थोड़ी प्रॉब्लम आएगी, आपके मन में खर्च करें नहीं करें इस प्रकार की थोड़ी भावनाएं आ सकती हैं। तो मुझे लगता है आपको त्योहार का समय है, सब कुछ भगवान पे छोड़ देना चाहिए। अगर आप अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए कुछ भी करते हैं उसमें कभी कमी नहीं होगी। प्रेम से ही तो संसार चल रहा है और तुम प्रेम को लेकर के डरोगे तो उससे कुछ नहीं होने वाला। तो बिल्कुल भी कंजूसी मत करिए। आपको जो भी पैसा खर्च करोगे अपने स्पाउस पे वो बहुत सारा होके वापस आएगा विद their smile. कुछ लोग इंतजार करते हुए दिखाई दे रहे हैं चांद के लिए, आप भी थोड़ा ज्यादा जल्दी इंतजार करेंगे और थोड़ा सा हेल्थ को लेकर के भी प्रॉब्लम दिखाई दे रही है, पेट को लेकर के थोड़ी दिक्कत है, थोड़ा ध्यान रखिए, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम आपको हो सकती है इस दिन में। कुछ लोग बहुत ज़्यादा ही इम्पेशेंट हो जाएंगे और निराश से होने लगेंगे, चांद नहीं आ रहा, चांद नहीं आ रहा, ऐसा भी दिखाई दे रहा है। जिनके भी छोटे बच्चे हैं वो बच्चे इस समय में आपको परेशान कर सकते हैं, जिनकी वजह से आपको ना टेंशन होने लगेगा। लेकिन मुझे लगता है कोई हेल्प आपको मिल जाएगी आपके बच्चों को संभालने के लिए, चाहे आपके स्पाउस या आपके इन लॉज कोई हेल्प करें, वहाँ से कोई ना कोई हेल्प मिल जाएगी। नहीं, बच्चे आपको थोड़ा सा परेशान कर सकते हैं। आप एक दूसरे के साथ अकेले समय बिताना चाहेंगे और वहाँ बच्चे थोड़ा सा आपको परेशान करेंगे, तो मुझे लगता है कोई ना कोई आपको इन लॉज वगैरह आपको हेल्प करने के लिए ज़रूर आएंगे, तो उसकी इतनी चिंता की ज़रूरत नहीं है। हाँ, कुछ अच्छा समय एक दूसरे के साथ आप बिता सकते हैं। अगर आपके ग्रह काफ़ी समय से परेशान चल रहे, ग्रह नक्षत्र आपको बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो हर वर्ष के भांति हम नव वर्ष का यज्ञ आयोजित करते हैं ताकि आप अपने नाम से, अपने घर वालों के नाम से उस दिन आहुति प्रदान कर सकें, नवग्रह देवताओं को प्रसन्न करने के लिए, माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए, और साथ में कोई भी अगर दिक्कत आ रही है तो उस सभी को दूर करने के लिए नवग्रह कथा का भी आयोजन उस दिन किया जाएगा। ये भी पूर्णतः निःशुल्क होता है, आप किसी प्रकार का उसमें कोई फीस नहीं है। अगर अपनी श्रद्धा से आप योगदान देना चाहते हैं, अपनी आहुति के लिए आपको समर्पित करना चाहते हैं, तो वो आपकी श्रद्धा है। भंडारा भी होगा उस दिन और साथ में नवग्रह की कथा भी होगी। कहते हैं जो भी मनुष्य नवग्रह की कथा सुनता है उसके जीवन में नवग्रह देवताओं की कृपा बरसने लगती है। उसके पूरे परिवार, उसके कुल के जो भी दोष होते हैं वो सभी नष्ट हो जाते हैं। तो 31 दिसंबर 2023 को आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, अवश्य ही आइए और इस यज्ञ को सफल बनाइए। आप सभी को फिर से इन सभी पर्वों की जो आ रहे हैं एक के बाद एक, इन सभी की बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ। आप सभी को आशीर्वाद देती हूँ। जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण।